धर्म नगरी वृंदावन में चोरों के हौसले इस कदर बुलंद है कि दिन दहाड़े भी घटनाओं को अंजाम देने से नहीं चूकते हैं। एक ऐसा ही मामला दावानल कुंड क्षेत्र में सामने आया है, जहां अज्ञात चोरों ने 31 अगस्त को सुबह करीब 6 बजे उड़िया बाबा आश्रम में धावा बोलकर हजारों रुपए कीमत की सीवर के चैम्बर व कूलर आदि का सामान पार कर ले गए। इतना ही नहीं, जाते-जाते आश्रम के सीसीटीवी कैमरे को भी तोड़ दिया, जबकि उनकी सारी करतूत पहले ही सीसीटीवी कैमरे में कैद हो चुकी थी। अब आप इन सीसीटीवी कैमरों के फुटेज भी देख सकते हैं कि घटना को अंजाम देने आए ये चोर पहले तो अन्य राहगीरों को देखकर इधर-उधर चक्कर काटने लगे और फिर मौका मिलते ही दीवार फांदकर आश्रम के अंदर प्रवेश कर गए। इसके बाद सामान को लेकर फरार हो गए। आश्रम के प्रभारी कुलदीप दुबे की माने तो उनके द्वारा घटना की सूचना पुलिस को दिए जाने के बाद दो पुलिसकर्मी आए तो सही, लेकिन खाना पूर्ति कर बेरंग लौट गए। पुलिसकर्मियों से दोबारा कहने पर जवाब मिला कि अधिकारी सीसीटीवी फुटेज चेक करेंगे, लेकिन अभी तक ना तो कोई अधिकारी आया और ना ही स्थानीय पुलिस।
ये पूज्य श्री उड़िया बाबा आश्रम के नाम से जाना जाता है वृंदावन में दावानल कुंड में।
जी क्या घटना हुई है यहाँ?
और यहाँ पे इकतीस तारीख को सुबह टाइम में छः बज के बारह मिनट में तीन चोर आए और बाउंड्री कूद के यहाँ हमारे कुछ लोहे का सामान, कूलर का सामान और चैम्बर के ढक्कन लगे हुए थे लोहे के, इन सबको निकाल निकाल कर ले गए। इसके बाद मैंने पुलिस को भी सूचना दी, हंड्रेड नंबर में डायल किया, दो लोग आए दस मिनट में, परंतु मैंने कहा सीसीटीवी कैमरे में पूरा रिकॉर्ड हुआ है, क्योंकि घटना होने के बाद उन लोगों ने कैमरे को तोड़ा तो जिससे उनकी पूरी रिकॉर्डिंग हो चुकी है, पूरा उनका चेहरा फेस सब दिखाई दे रहा है।
लगभग कितने रुपए का सामान ले गए थे?
होगा पंद्रह से बीस हज़ार रुपये का सामान होगा, क्योंकि कुछ कूलर का सामान था बहुत महंगा।